फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मेरा नाम सतीश, आपको स्वागत है cricket with Shatrughan Chaubey channel पे। तो दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं Interglobe Marine versus RKE के बीच में होने वाला मैच के बारे में। तो दोस्तों ये जो मैच है सेवनटीन टी ट्वेंटी मैच है और ये मैच भारत के टाइम के अनुसार साढ़े नौ बजे रात को खेला जाएंगे। अगर ये मैच की बात करें तो अभी भी ये मैच स्टार्ट होने में तीन घंटा पचास मिनट बचे हैं। अगर वेन्यू की बात करें दोस्तों, Sharjah cricket stadium, Sharjah United Arab Emirates में खेला जाएंगे। तो दोस्तों एक बात ध्यान से सुनिएगा। और यहाँ पर पॉइंट्स टेबल की बात करें तो यहाँ पर इंटरग्लोब मैराइन ने दो मैच खेले, दोनों मैच जीत के पहला पोजीशन पे है। और वही यहाँ पर आरकेई की बात करें, एक मैच खेले, एक मैच हार के थर्ड पोजीशन पे है। तो दो जो ये मैच होने वाला है दोस्तों, फर्स्ट वर्सेस थर्ड पोजीशन के बीच में मैच होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर जो अभी हम लोग टीम बनाने वाले हैं, small league, grand league, head to head, ये जो तीनों फॉर्मेट्स के प्लेयर दोस्तों, सारे प्लेयर्स के स्टैट्स को आपको मैं बताऊंगा, उसी के हिसाब से एक मेगा ग्रैंड लीग टीम हम लोग बनाने वाले हैं। तो दोस्तों मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना। एक और काम करना, आपको ना मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना। तो टेलीग्राम का लिंक ऑलरेडी मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ। अगर बाई मिस्टेक लिंक ओपन नहीं होता तो आपको टेलीग्राम चैनल पर जाना है दोस्तों, जाके at the rate Shatrughan two twenty five check कीजिएगा। चेक करते आपको मेरे चैनल्स हो जाएगा, वहाँ जाके ज्वाइन कर सकते हो। जल्दी से फटाफट मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अब लेट नहीं करते, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो पहला प्लेयर मैं पिक करूँगा सीपी रिजवान है। सीपी रिजवान की बात करें, एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है दोस्तों, आप इनको ले सकते हैं। थोड़े हम हम लोग को ढूंढना पड़ेगा दोस्तों प्लेयर्स के। सीपी रिजवान यहाँ पर आपको नजर आ रहे हैं, चौंतीस रन बनाए और यहाँ पर चार विकेट मिली है। तो यहाँ पर दोस्तों ये है सीपी रिजवान का। उसके बाद यहाँ पर आते हैं दोस्तों रेहान खान। तो रेहान खान की बात करें, उनतीस रन बनाए अठारह बॉल पे। तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग को ढूंढना पड़ेगा, आपको मैं स्टार्टिंग मैंने बताया रेहान खान आपको यहाँ पर नजर आ रहे हैं, उनतीस रन बनाए लास्ट मैच में और यहाँ पर जो गेंदों का सामना किया अठारह बॉल्स पे उनतीस रन बनाए दोस्तों। तो यहाँ पर इनको मैं कंफर्म कर रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आते हैं लकमान हजरत, अभी तक तो नहीं खेले हैं, एक मैच खेले दोस्तों, जीरो रन जीरो विकेट है। तो यहाँ पर इनको मैं रोक रहा हूँ। उसके बाद यहाँ आते हैं दोस्तों अमजद गुल। अमजद गुल की बात करें थोड़ा हम लोग को यहाँ पर दो मैच में इकतीस रन बनाए, तो अमजद गुल यहाँ पर बैटिंग पे मिल सकते हैं। यहाँ पर दो मैच में इकतीस रन आप इनको लेना चाहते हो तो ले लीजिएगा। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर वसीकुर रहमान है, एक मैच में दो रन और एक विकेट है। तो यहाँ पर आपको गेंदबाजी में मिलेंगे, नहीं तो यहाँ पर ऑलराउंडर्स में मिल सकते हैं वसीकुर रहमान। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर हम देखते हैं वसीकुर रहमान एक मैच में दो रन और एक विकेट है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अहमद समीर है, आठ रन बनाए, फिलहाल इनको मैं रोक रहा हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यसीर कलीम है, दो मैच में पचासी रन और यहाँ पर इनका जो स्ट्राइक रेट है one sixty point three eight है। यसीर कलीम यहाँ पर आपको बैट्समैन पे मिलने की चांसेस बहुत हाई है। तो यहाँ पर यसीर कलीम की बात करें दोस्तों, यहाँ पर इनका नज़र नहीं आना, विकेट कीपर है दोस्तों यसीर कलीम। दो मैच में सॉरी दो मैच में यहाँ पर इनका जो स्कोर बना है दोस्तों यहाँ पर पचासी रन बनाए। अगर इनका स्ट्राइक रेट की बात करें one sixty point three eight strike rate के साथ ये बल्लेबाजी किए तो इनको कंफर्म कर दीजिए। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आते हैं मुजामिल खान। अगर मुजामिल खान की बात करें सत्ताईस रन बना के आउट हो गए मुजामिल खान। यहाँ पर आपको बैट्समैन में भी ये नज़र आ सकते हैं मुजामिल खान यहाँ पर।
मुजामिल खान यहाँ पर नज़र नहीं आ रहे हैं दोस्तों। यहाँ पर तो ऑलराउंडर भी मिलने की चांसेस बहुत हाई है मुजामिल खान, तो यहाँ पर फिलहाल इनको रोकता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आते हैं अर्जुन सुब्रमण्यम। अगर इनका बात करें तीन रन लिए, दो विकेट एक मैच में अर्जुन सुब्रमण्यम। तो यहाँ पर अर्जुन सुब्रमण्यम यहाँ पर ऑलराउंडर पे है दोस्तों, यहाँ पर इनको कंफर्म कीजिए। तो यहाँ पर अभी तक हम लोग छः प्लेयर्स को पिक कर चुके हैं। उसके बाद दोस्तों आते हैं अताउल्ला, दो मैच में सत्रह रन और चार विकेट लिए हैं। अताउल्ला की बात करें यहाँ पर आप देख सकते हो दो मैच में सत्रह रन और चार विकेट है, लास्ट दो मैच की परफॉर्मेंस है इनका, तो आप इनको कंफर्म कीजिए। सात प्लेयर्स को हम लोग पिक कर चुके हैं। तो यहाँ पर अभी भी कुछ प्लेयर्स इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप उनको ले सकते हो, लेकिन यहाँ पर आपको किस प्लेयर को लेना चाहिए मैं यहीं पर डायरेक्ट देख के बता दूंगा दोस्तों। यहाँ पर तो ये जो आ, ये खान है दोस्तों, यहाँ पर आसिफ खान है नाम शायद, तो यहाँ पर ये प्लेयर भी एक इंपॉर्टेंट पिक होता है, आप इनको कंफर्म कीजिए। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर गोपा गोपा कुमार गोपाल कृष्णन एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, एस खान को आप टीम में लीजिएगा दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पर एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर की जाने के तो जाना चाहते हो तो यहाँ पर ताइक्यू रियासत है दोस्तों, यहाँ पर चार ऑलराउंडर हम लोग पिक कर चुके हैं, आप इनको कंफर्म कर सकते हो। तो यहाँ पर एक गेंदबाज को लेना है, तो यहाँ पर गेंदबाजी में दोस्तों यहाँ पर आपको एम खान है दोस्तों, मुजामिल खान, यहाँ पर सत्रह रन बना सत्ताईस रन बना के ये आउट हो गए, तो आप इनको कंफर्म कीजिए। नहीं तो यहाँ पर जुनैद सिद्दीकी है, तो जुनैद सिद्दीकी अगर ये खेलते हैं दोस्तों तो आप इनको ले सकते हो, नहीं तो आप अवॉइड कीजिए। जुनैद सिद्दीकी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, आप चाहे तो ले सकते हो, तो यहाँ पर नहीं तो अगर ये नहीं खेलते तो अवॉइड कर दीजिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपको एम खान पे जाना चाहिए, ये बेस्ट प्लेयर हो सकता है। तो यहाँ पर मोहम्मद ताहिर सॉरी मोहम्मद आमिर इमरान ताहिर आपको खेलने की चांसेस नहीं, और हैरी बरवल भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तो यहाँ पर मैं वसीकुर रहमान को कैंसिल करने के लिए बोलूँगा। तो यहाँ पर आपको अताउल्ला एक इंपॉर्टेंट पिक है, आप इनको ले सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों हैरी बारवल भी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है। तो यहाँ पर चार ऑलराउंडर आपको काफ़ी है दोस्तों यहाँ पर। तो कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाना चाहिए ये डाउट आपको आ सकता है। तो सी पी रिजवान मेरा कैप्टन होंगे हंड्रेड परसेंट, और वाइस कैप्टन में दोस्तों यहाँ पर एस खान होंगे। लेकिन यहाँ पर अब कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स है दोस्तों। यहाँ पर अताउल्ला ने दो मैच में चार विकेट लिए लास्ट दो मैच में। तो ये Gopa Kumar Gopal Krishna underrated player है दोस्तों, आप इनको भी कंफर्म कर सकते हो। तो एक बार टीम प्रीव्यू एक बार ध्यान से देखिएगा। यहाँ पर जो मेरा विकेट कीपर है दोस्तों यहाँ पर यसीर कलीम है और बैट्समैन में अमजद गुल, सी पी रिजवान, ये खान है। उसके बाद यहाँ पर ऑलराउंडर्स में गोपा कुमार गोपाल कृष्णन, एस खान, रेहान खान, ये सुब्रमण्यम है। उसके बाद यहाँ पर गेंदबाजी में एम खान, वसीकुर रहमान, अताउल्ला है। तो यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन में दोस्तों एक बार देख लीजिएगा, कैप्टन में सीपी रिजवान और यश खान यहाँ पर आपको कैप्टन वाइस कैप्टन करते नजर आएंगे। देखिए तो यहाँ पर एस खान का नाम है दोस्तों शहनवाज खान, एक इंपॉर्टेंट पिक है क्योंकि यहाँ पर मैं कुछ प्लेयर्स का लिस्ट यहाँ पर है। शहनवाज खान भी एक अच्छे प्लेयर ऑप्शन में आते हैं, तो आप इनको जरूर टीम में लीजिएगा। लेकिन दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, जब टॉस होगा, टॉस होने के बाद लाइनअप अनाउंस होते ही आपको जो फाइनल टीम होगा दोस्तों आपको मैं टेलीग्राम पर ही दे पाऊंगा, तो टेलीग्राम चैनल को मस्ट एंड शुड ज्वाइन कीजिए। तो यहाँ पर आपको फाइनल टीम मिल जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों यहीं पर वीडियो समाप्त करते हैं, नेक्स्ट जो मैच है उसको भी कवर करेंगे। फिलहाल इसी वीडियो को समाप्त करते हुए नेक्स्ट जो मैच है उसको अभी फाइनल वीडियो फाइनल टीम में आएगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक, कॉमेंट और सब्सक्राइब करके जरूर जाना। Thank you.